नमस्कार दोस्तों, Education Technology Gyan चैनल में आपका स्वागत है। आज आपको इस वीडियो में बताया जाएगा कि eshram card सभी लोगों के बन रहे हैं। बहुत सारे CSC धारकों के मेरे पास मैसेज आ रहे हैं कि हमारे paper ख़राब हो रहे हैं, क्योंकि एक card के अंदर एक paper A4 size वाला वो ख़राब कर देते हैं। आज आपको ये बताऊंगा कि आपके 4 paper बच जाएंगे, सिर्फ एक ही paper के अंदर आप 5 card बना सकते हो। नमूना मैं आपको दिखा देता हूँ kaise करना है, क्या करना है, किस प्रकार से करना है, क्या स्टेप अपनानी है आपको, वो भी सारी वीडियो में धीरे धीरे आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। वीडियो को कहीं स्किप नहीं करना है। अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, अपने जितने भी CSC धारक हैं उन सभी को वीडियो शेयर भी करना। चलिए अभी अपने टॉपिक की ओर चलते हैं, आपको नमूना दिखा देता हूँ मैं। ये देखिए अभी कितना सेकंड का टाइम लगेगा, 10 से 20 सेकंड के अंदर आप 5 eshram card बना सकते हो। कहने का अर्थ downlaod card को आप A4 size के अंदर आप सिलेक्ट कर सकते हो, जिसके लिए आपको आवश्यकता होगी एक photoshop की। photoshop जो है वो 7.0 वर्जन होना चाहिए, और बाकी अन्य में यदि सपोर्ट करता है तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। बाकी मैं photoshop 7.0 के बारे में आपको बताऊंगा। तो देख लीजिए आप, अभी आपके सामने स्क्रीन के ऊपर लाइव चल रहा है, कितने टाइम के अंदर ये card जो है वो जनरेट कर रहा है। सिस्टम थोड़ा सा जो यदि किसी का डाउन है तो टाइम ज़्यादा लेगा। सिस्टम की प्रोसेसिंग यदि हाई है, प्रोसेसर बढ़िया है, तो ये 5 सेकंड से 10 सेकंड का टाइम लेगा और फटाफट जनरेट कर देगा। अभी आपके स्क्रीन के सामने ये आने वाला है, आप उसको देख पाएंगे कि किस प्रकार से card बने हैं। आपके सामने जो है वो उसको कमांड दे दिया गया है, ठीक है। अभी सिस्टम थोड़ा सा मेरा क्योंकि हैंग टाइप में चल रहा है इसलिए थोड़ी सी टाइम ले रहा है। बाकी आपका सिस्टम पे डिपेंड है, ये 10 सेकंड में टाइम लेगा या 20 सेकंड का लेगा या 1 मिनट का लेगा, वो आपके सिस्टम पर डिपेंड है कि किस प्रकार से ये card जो है वो कितने टाइम में जनरेट करेगा। तभी मैं आपको दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि किस प्रकार से आपको ये installation करना है, आपको ये photoshop का जो सेटिंग है वो किस प्रकार से आपको करनी है। देखिए 5 card हमारे सामने आ चुके हैं। इसी प्रकार से आप भी जो आपके जो card है वो जनरेट कर सकते हो। देखिए बिल्कुल हाई क्वालिटी के अंदर है, इसके ऊपर आप अलग अलग कटिंग करके लेमिनेशन कर सकते हो। चलिए अब मैं इन सभी को काट देता हूँ और photoshop को खाली कर देता हूँ, क्योंकि आप लोगों के मन में ये होगा कि किस प्रकार से इन्होंने किया। तो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ कि photoshop हमारा खाली हो चुका है। अब सभी जो स्टेप है वो आपको अपनानी है। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ कि photoshop में जैसे ही आओगे आप, file, edit, image, layers, select, filter, view, windows, ये ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। तो सबसे पहले विंडो के अंदर क्लिक करना है।
विंडो में जैसे ही आप क्लिक करते हो तो इसमें आपको एक्शन ढूंढना है। एक्शन जैसे ही दिखाई दे तो उसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इस साइड में बहुत सारे आपके सिस्टम में यदि पहले से एक्शन है तो वो दिखाई देंगे। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, थोड़ा सा साइज में देखिए इस साइज में खींच देता हूँ। ठीक है, ये लिस्ट जो है इस प्रकार से आपको दिखाई देगी। वो आपके सिस्टम पर डिपेंड है कि कितना है। चलिए मैं अभी पुराने जितने भी एक्शन हैं उन सभी को हटा देता हूँ, पहले ये सब डिलीट कर देता हूँ। और मेरे चैनल पे इस प्रकार की टेक्निकल जो बातें हैं वो बताई जाती हैं। देखिए पूरा का पूरा ये खाली हो चुका है विंडो। देखिए इसमें तीन ऑप्शन मिलेंगे आपको, एक तो हिस्ट्री मिलेगा, एक एक्शन मिलेगा, एक टूल मिलेगा। आपको इसमें ये ध्यान रखना है कि आपका क्लिक एक्शन के ऊपर होना चाहिए। ठीक है, एक्शन के ऊपर आपका क्लिक होना चाहिए। कुछ भी समझ में नहीं आए तो आप वीडियो को दो बार देख लें, कमेंट कर सकते हो। उसके बाद में जो ये क्लोज वाला ऑप्शन है, इसके नीचे एक एरो का निशान दिख रहा है, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करोगे तो इसमें बहुत सारी लिस्ट निकलेगी। लिस्ट निकलने के बाद में load action देखना है, तो load action पे हमने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद इसमें पहले से बहुत सारे एक्शन आपको आपके सिस्टम में देखने को मिलेंगे। हमें क्या करना है कि जो भी हमारा एक्शन डाउनलोड करोगे आप, उसको कॉपी कर लेना है। जैसे मान लीजिए कि आपने पहले से कॉपी कर रखा है दूसरे सिस्टम में, आपको दिखा देता हूँ। चलिए दूसरी जगह से दिखा देता हूँ, अभी दिखा देता हूँ आपको दूसरी जगह। जैसे मैं अभी एक्शन में एक्शन जो है मैंने यहाँ पे रख रखे हैं, ये देखिए एक्शन है। तो अभी मैं यहाँ से क्या करूँगा कि इनकी कॉपी करता हूँ मैं, जो हमें चाहिए 8 eshram card वाला। ठीक है, ये है, इसकी मैंने कॉपी कर ली। आपको ये सॉफ्टवेयर मिल जाएगा, इसकी मैंने कॉपी कर ली। और अभी क्या करना है, photoshop में जाना है और यहाँ पे जो हमने load वाला खोला था यहाँ पे इसको पेस्ट कर देना है। ठीक है, पेस्ट कर दिया, अब ये आ गया पेस्ट। ठीक है, अब इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में इस साइड में देखिए, मैं माउस को लेके जाता हूँ यहाँ से। ठीक है, इस साइड में load दे रखा है, load के ऊपर क्लिक करना है। load करते ही यहाँ पे आपको दिखाई देना लग जाएगा। अब आपको क्या करना है कि 5 eshram card एक फोल्डर में रखने हैं जो मैंने पहले से रख रखे हैं। ये एक फोल्डर है, इन पांचों को सेलेक्ट करना है और ओपन कर लेना है। देखिए पांचों ओपन हो रहे हैं। ओपन होने में 5 या 10 सेकंड का टाइम लेगा।
जो आप डाउनलोड करते हो card, वो ओरिजिनल card ही होने चाहिए। यदि आपने कोई सेटिंग गड़बड़ कर दी और कर दी तो ये सही प्रकार से एक्शन काम नहीं करेगा। इसलिए मैं इसकी प्रॉपर्टी में इसके फ़ोटो पे राइट क्लिक करके इमेज साइज़ दिखा देता हूँ। इमेज साइज़ में देखिए रिजोल्यूशन जो है वो 150 होना चाहिए, ठीक है। बाकी जो साइज़ है 5.467 और हाइट 6 की, ये इसकी एक्चुअल साइट होती है जो हम डाउनलोड करते हैं card को, और डाउनलोड करते ही जस्ट हमें मिलती है, वो साइज़ होती है। यदि इस साइज़ के अंदर आपने कुछ ऊपर नीचे कर रखा है, यदि आपने मैनुअल कुछ कर दिया कलाकारी, उसके बाद उसको वापस सेव किया, तो वो वास्तविक फाइल नहीं बनती है। तो आप ये करें कि यदि एक्शन आपका काम नहीं करता है तो आपके कार्डों के जो डाउनलोड कार्ड किए थे उनके अंदर दिक्कत है, तो आपको दोबारा वो कार्ड जो है वो डाउनलोड कर लेने हैं। चलिए अब इसको मैं कैंसिल कर देता हूँ। अब ये हमारे 5 card आ गए। अब आपको कुछ नहीं करना, कीबोर्ड की ओर देखना है। कीबोर्ड के अंदर ऊपरी ऊपर एक होता है F1, F2, F3, F4, इस प्रकार की लाइन होती है। F12 तक 12 बटन होते हैं। इनमें से आपको कुछ भी नहीं देखना, सिर्फ एक बटन देखना है, F8, F8, ठीक है, F for fish 8, ठीक है। तो F8 को जैसे ही आप दबाओगे, दबाते ही हमारा जादू जो है वो चलना शुरू हो जाएगा। जादू चलना शुरू हो गया है, मैजिक अभी रनिंग में आ रहा है। और अभी आप देख पाओगे कि कितने सेकंड के अंदर ये आपके सामने कार्डों को जो है जनरेट कर देगा। पीछे से जो कार्ड है वो हटते जा रहे हैं धीरे धीरे। देखिए 2 कार्ड हो चुके हैं, उसके अंदर 2 कार्डों का काम हो चुका है और अभी तीसरा कार्ड जो है वो चल रहा है। जो 5 कार्ड हमने खोले थे स्टार्टिंग में, वो धीरे धीरे एक एक बंद होते जाएंगे और उसकी एक PDF जो है वो बनती जाएगी, ठीक है। तो ये जो कार्ड है वो अभी बन रहे हैं और देखिए पांचों कार्ड जो है वो बन रहे हैं। ये देखिए 5 कार्ड जो है हमारे बन चुके हैं। अभी आपको क्या करना है, एक्शन जो सॉफ्टवेयर है वो कहाँ से डाउनलोड करना है, इसके लिए आपको नेट अपने कंप्यूटर में नेट कनेक्ट करना है। नेट कनेक्ट करने के बाद में गूगल को खोल लेना है। गूगल खुल रहा है, चलिए अभी मैं खोल रहा हूँ। तो अभी गूगल खोल रहा हूँ। देखिए थोड़ा सा आज नेट डाउन चल रहा है, सिस्टम भी थोड़ा डाउन है क्योंकि सुबह स्टार्ट किया था, बंद भी नहीं किया। देखिए यदि आपका सिस्टम डाउन चले तो एक बार रिस्टार्ट कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। तो गूगल के अंदर आपको सर्च करना है 9680602915, ये सर्च करना है। सर्च करते ही आपके सामने एक लिंक आएगा। देखिए अभी ये सबसे ऊपर वाला जो लिंक है इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में मेरी जो साइट है वो खुल जाएगी। देखिए हमने क्लिक कर दिया है यहाँ पे।
और अभी प्रोसेस चल रही है। क्लिक करने के बाद में इसमें बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। इसमें एक टेक्निकल सपोर्ट का नाम से ऑप्शन है, ये देखिए इस साइड में जहाँ मैं ऊपर नीचे कर रहा हूँ, इस साइड में टेक्निकल सपोर्ट का एक ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। ठीक है, टेक्निकल सपोर्ट में ये सारी चीज़ आपको पढ़ लेनी है पहले। ठीक है, आप इनको अच्छी प्रकार से पढ़ लीजिए। पढ़ने के बाद में इसके अनुसार ही यदि आप मेरे से काम करवाना चाहते हो तो इसके अनुसार ही काम होता है। टेक्निकल सपोर्ट के जस्ट नीचे सॉफ्टवेयर दे रखा है, इसके ऊपर क्लिक करना है फिर आपको। ठीक है, क्लिक करने के बाद में यहाँ आपको नीचे चलना है, नीचे चलना है, नीचे चलना है, photoshop action मिलेगा नाम दिया हुआ, और इसमें दे रखा है ये 5 eshram F8। ठीक है, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप डाउनलोड की तरफ बढ़ जाओगे, तो यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लेना। तो इस प्रकार से आप ये कार्ड जो है वो डाउनलोड कर सकते हो। सूचना अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब कर देना।